RJD supremo Lalu Prasad Yadav और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव इंडिया गठबंधन की बैठक में शामिल होने के लिए दिल्ली रवाना हो चुके हैं। कल बैठक होगी, रणनीति बनेगी, लेकिन उसके पहले बिहार की सियासत जो है वो हलाल और झटका को लेकर के गर्म है। हमारे साथ RJD के विधायक और प्रवक्ता भाई वीरेंद्र जी हैं। भाई वीरेंद्र जी, BJP के सांसद केंद्रीय मंत्री कह रहे हैं कि हलाल और झटका जो है इस पर बयान उनका आया है।
नहीं, सवाल है कि ये जब जब चुनाव का वक्त आता है, चाहे वो विधानसभा का चुनाव हो, चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो और उपचुनाव हो, जब भी चुनाव की बात होती है तो इस तरह का बयान आते रहता है। हिंदू और मुसलमान करने का काम करता है, हलाल और जबह करने का बात ये हमेशा करते रहते हैं। इनको हिंदुस्तानियों से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये पार्टी जिस पार्टी में है वो पार्टी तो हमेशा अंग्रेजों का साथ दिया है, आरएसएस और BJP, उस समय का जनसंघ। इसलिए इनको हिंदुस्तान के किसी भी आम आवाम से मतलब नहीं है, सिर्फ और सिर्फ गद्दी से मतलब है। जिस तरह से हम लोग का गठबंधन, चाहे वो महागठबंधन हो, इंडिया गठबंधन हो, जिस तरह से हम लोग का चल रहा है और हमारे नेता लोग चला रहे हैं, वैसे को निश्चित रूप से उसको ये ध्यान में रखकर इनको भी इस तरह से काम करना चाहिए।
लेकिन आप गठबंधन की बात कर रहे हैं, लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव, nitish kumar सभी बड़े नेता जा रहे हैं। दिल्ली में 19 दिसंबर को बैठक होनी है। बैठक के अंदर चर्चा बहुत होती है, लेकिन अभी तक जमीन पर जो अलायंस दिखना चाहिए।
सारी बातें हो चुकी है, अभी वो पब्लिक डोमेन में नहीं आया है, लेकिन आपको बता देते हैं कि इस बार जो बैठक हो रही है उसके बाद आप लोग का प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया जाएगा कि क्या हुआ, और क्योंकि चुनाव तो वक्त बहुत जल्दी है इसलिए सब तय हो जाएगा।
जेडीयू के लोग कह रहे हैं कि nitish kumar का जो मॉडल है वो मॉडल देश में विपक्षी गठबंधन के लोगों को अपनाना चाहिए। nitish kumar का फॉर्मूला ही चल सकता है 2024 में।
अब सवाल है कि ये तो मैं बहुत पहले से कह रहा हूँ कि बिहार पहला राष्ट्रपति दिया है, बिहार पहला प्रधानमंत्री दे, हम भी हमारी चाहत है कि बिहार का लोग प्रधानमंत्री हों, ये मेरी चाहत है। और जहाँ तक मॉडल का है, महागठबंधन का यह मॉडल पूरे देश में लागू हो तो एक नज़ीर पेश होगा और देश के लिए अच्छा रहेगा।
आपके नेता lalu yadav जी या RJD क्या इस पक्ष में रहेंगे nitish kumar को नेतृत्व दिया जाए?
नहीं, निश्चित रूप से रहेंगे, एकदम रहेंगे, नेतृत्व देना चाहिए। और हमको लगता है कि हमारे नेता के तरफ से कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
चलिए, nitish kumar को नेतृत्व देना चाहिए और BJP कहीं ना कहीं दबाव में है, इसीलिए उसको हलाल और झटका की याद आ रही है और बिहार की राजनीति को कहीं ना कहीं सांप्रदायिक राजनीति की तरफ बढ़ाने की कोशिशें हो रही हैं। ये कहना है RJD के विधायक और प्रवक्ता भाई वीरेंद्र का। सहयोगी कैमरा पर्सन नदीम आलम के साथ शशि भूषण, aaj tak, पटना।